मेरे होंटों पे शिकायत भी नहीं आएगी सामने सब के हकीकत भी नहीं आएगी मेरे होंटों पे शिकायत भी नहीं आएगी सामने सब के हकीकत भी नहीं आएगी बस मुझे बेवफा केह देजिये मर जाओंगी बस मुझे बेवफा के देजिए मर जाओंगी आप पर कतल की तुहमत भी नहीं आएगी जहां बहार असमा था और वहां पर एको यह लगा कि चमर की हर चीज़ किसी के इंजनार में तो यह शायद नहीं घज़र लिखी और अजरा नहीं किस मज़र कर से टेक मिसरा जबानी याद किया हुआ है क्योंकि बकौल अजरा के अगर पूरी घज़र सुनाई तो पूरी राग उज़र जाएगी तो इस मिसरे का एक हिस्सा कुछियों है ये उर्दों में रैप है समझे पए गुलगश्टे गुलिस्ता जुगई उनकी सवारी तो चली बादे बहारी तो खिली फूलों की क्यारी कहीं कलिया हुई पैदा कहीं गुंचे हुए जाहिर कहीं नर्गिस कहीं बेला कहीं शपो कहीं सौसन कहीं लाले थे सनाखां कहीं तूटी हुई शाखों पे हमुराज के वो शाखें वरंगे सर तसलीम चुकी उनके कदम वर कहन औरस्ता खूबी जिसे कहते हैं ये महभूब नजर रश्के कमर जिसकी मेजां तीर फिकन जिसके कते सामरी फन इसी के लिए असबाब मोहया इसी के लिए सामान फराहम कहीं सबजे का बिचा वर्ष के बैठे वो गुले तर कहीं मेवे के लगे धेर के चक्खे वो सितंगर कहीं बानी से भरे होस के पीवे वो सनंबर कहीं फूलों की ये खौाहिश के हमें नोच के फिंगे कहीं शाखों, क्ये मन्छास के जरी साइ है! कहीं मेंदी की ये जिद वजद हैologists कि मुझे पीस की डाले! कहीं कुम्री की ये रठ है जाती है कोकु, कहीं बुल-बुल है तलाशी में कि इधर है протगुरू, तो तेश जून चान को पाँच सारी पाँच के तब करें चिरू होगा, प्लीज जरूर उसको सेफ़ दिजाए, जरूर रहें, तैंक यू सो मचुछ बहुत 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 शुबिया परजानु वो मुझ में कौन सा मोसम तलाश करता है? उसी से होके तो आते हैं मेरे साथ मोसम जरा सताओंगी, छेड़ूंगी, फिर मनाओंगी, जरा सताओंगी, छेड़ूंगी, फिर मनाओंगी, मैं एक साथ नहीं दूँगी सब किसम मोसम नदिन दिलबाप्रभाक्सान, जदी रिखाब लेमार, आज कैनड़ा की से कानड़ा होगी, वियनज disso हो है, आज जियन गहरे किनेकों, जरा सते हैं व किनाड़ा कामर बहीत से नहीं पर अच्छी शायरा भी है, इनकी सायरी ही हम सुनाएंगे, जरा कमर बहीत से हैं कि आज के प्रोग्राम में क्या हुआ और इसकी तफसील बताया आपने इसकी नजामत की थी जी बहुत बहुत शुक्रिया इंतिखाद साथ असलाम लेकूम हमारा आज का जो मुशायरा था वो जशने बहारां के हवाले से था इसकी नजामत की जीमदारी मुझे सोंपी गई थी प्रोग्राम हमारा बहुत अच्छा हुआ हमारे प्रोग्राम में कुछ नए शौरा और कुछ हमारे पुराने शौरा ने अपने कलाम से सामेईन को मुस्तफीज किया कुछ हमारे ऐसे महमान हैं जो के जन्होंने हमें फैज अमद फैज की घजने सुनाई गाकर सुनाई उनकी खुबसूरत आवाज में उन्होंने हमें सुनाया उनका कलाम और हमारे एक बहुत ही महतरम जन्हाब डाक्टर अखलाक एहमद जिलानी साथ जो पाकिस्तान से तश्रीफ लाए उन्होंने भी सदारत के फराइज अंजान दिये और फिर उन्होंने अपना कलाम भी सुनाया अपने बारे मेलों मसामेईन को बताया प्रोग्राम हमारा बहुत अच्छा हुआ उसमें कुछ जो हमारे पंजाब से इंडिया से पंजाब से थे तो रख लया उनकिन भी आपनी शाहरी सुनाई और हमारे पक स्वेद्वे के थीश्रा जो हैं उन्होंने भी अपनी शाहरी सुनाई बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ ज्वित नाषो, दिल एफ्षे सब्सेजाइ बाइडिया तो मेरे साथ प्रोफेसर गिलानी साहब है अखलाच गिलानी साहब है और लॉयर मुहम्म सेयर साहब है और दिलपन पाकिस्तान इरॉन के मठाने के लिए इस सेशन में हम आपको वैलकूम करेंगे वैंकूबर में कांग साब इनका आप इंटर्विव करें आपने इने बहुत सुना आज जी गिलान साब बहुत बहुत शुक्रिया आपका आप तश्रीफ लाए और आपने आज की तक्रीब में हिस्सा भी लिया तो आप मेरा ख्याल है कि अपना तारुफ थोड़ा सा मुख्त सर्जा खुद ह कराएं हमारे सामें यह हमारे नाजरीन के लिए मैं कैमिस्ट्री का रिटार्ड प्रोफेसर हूँ तो कुछ चाली साल मैंने पुपड़ाई है कैमिस्ट्री लेकर अदब मेरा पैशन है तो अर्दू और पंजाबी दोनों क्योंकर पंजाबी मां बोली है दोनों में मैं शार तो बहुत अच्छा लगा और बहुत मज़ा आया तो हंस्ते मैंने इतना शानदार यानिका सिर्फ संजीदार शारी बलके अक्सर यह होता कि पाकिस्तान में मिशारा होता जो जितने शायर होते हैं उप सुना के अपना अपना रामते कपड़े चाड़के तुर्जे बांद इसमें कोई शक नहीं है वैंकूवर की जांग दिल अपना पाकिस्तान के साथ इंतखाब हम बद आपके लिए जिशन बहारा जो जो कैनड़ा दी कैनड़ा ओर्दी अस्योसिएशन ने यह प्रोग्राम के निकाच किया यह यह पर फ्रोग्राम जो जिशन बहारा के दाप्र बहार इंतची हैं और यह पर लोग जो हैं अपने इस महाल में गरम महाल में यहां पर इसमें शामिल हैं और हम आपको मुखलिफ शुरा की लोकल शुरा की शायरी भी सुनाएंगे और आप अमारे साथ देखते रही है विनकुवर की जान दिल अपना पाकिसाथ इसकदर उसकी वफाओं पर यकीन रखती हूं इसकदर उसकी वफाओं पर यकीन रखती हूं मांग लेगा वो मुझे भूर को ठुकरा देगा जशने बहारा है तो बहार तो आनी है प्यार महबत कभी ज्यादा नहीं होता हमेशा कम ही रहता मैं अब दावत देती हूँ हमारे बहुत ही प्यारे हसन जैदी साथ को कि वो आएं और हमें बहार के बारे में कुछ गा कर सुनाएं बहार पे वैसे तो मौसम जो है उसके बारे में है लेकिन शौरा हुजराओ ने बहार को एक इस्तियारा के तोर पर इस्तिमाँ किया है महबूग के लिए और गालिप का एक शेर है के उग रहा है दरो दीवार पे सब्जा गालिप हम बयाबा में हैं और घर में बहार आई है लेकिन मिज़र साथ वेनकुवर बयाबा नहीं है माशाएलला से सरसब्द और शादाब है और बहुत खुब्सूरत फूर खिले हुए हैं जिसकी खुश्बू आज इस पुर्दू एस्सियेशन की उसमेफिल में शामिल है अशादाब फैस साथ की चंद अशार जो कि करांच पाकिस्तान और हंदुस्दान के मौसली पढ़ने वालों ने उसको पढ़ाया है तुमाए हो न शब इंतिजार गुजरी है तुमाए हो न शब इंतिजार गुजरी है तलाश में है सहर बार बार गुजरी है तलाश में जुनूम जेते निभी गुजरी बार गुजरी है जुनूम जेते निभी गुजरी बार गुजरी है अगर्च दिल पे खराबी हजार गुजरी है अगर्च दिल पे वो बात सारे फसाने में जिसका जिकर न था वो बात सारे फसाने में जिसका जिकर न था वो बात इनको बहुत नागवार गुजरी है वो बात इनको और हुई है हजरत नासे से गुफ्त गुजिस शब हुई है हजरत नासे से गुफ्त गुजिस शब वो शब जरूर दरे कुल है यार गुजरी है वो शब और शेर एक और चुनिया आप ना गुल खिले है ना उनसे मिले ना मैं पी है ना गुल खिले है ना उनसे मिले ना मैं पी है अजीब रंग से अब के बहार गुजरी है अजीब रंग से खेजा के हाथों गुलों पर नजाने क्या गुजरी खेजा के हाथों गुलों पर नजाने क्या गुजरी चमन से आज सवाबे परार गुजरी है तुमाए हो ना शब उन्तिजार गुजरी है बहुत शुक्रिया आपकी सुम्हाँ अपने खालीपन को भरना चोड़ दिया तनहाई से बिलकुल डरना चोड़ दिया अब तो मुझको मेरे हाल में जीने दो अब तो मैंने तुम पे मरना चोड़ दिया तुमको हिच्की आने से भी दिक्कत थी तुमको हिच्की आने से भी दिक्कत थी सो मैंने तुमको याद ही करना छोड़ दिया कोई फ़िवाद तेरे दिल में दभी हो गैसे एक लमगे में सिमट आया सदियों का सफर एक लमगे में सिमट आया सदियों का सफर जिन्दगी ही तेज बहुत तेज चली हो जैसे कोई फ़ियाद तेरे दिल में दभी हो जैसे तुने आँखों से कोई बात कही हो जैसे कोई फरियाद तेरे दिल में दभी हो जैसे मुझे तबक्कों नहीं दिल मुझे आवाज दी जाएगी लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया और इतने दो खुसूत आवाजों के बाद दो गुलुकारों के बाद मुझे आवाज देना नहीं पता नहीं जाएगी है कि जाएज की बात है खेर मौसम बहुत अच्छा है बारे शोरी और इस तरह की तक्रीब के लिए बड़ा मापूल मौसम होता है विसी की बड़ालग कहते हैं कि बनकूबर में जिकर होता है विस सबजा है लेकिन पता नहीं क्यों सबजी मेंगी है हमारे एक बहुत ही पंजाबी के मशूर शायर सुर्जीत पातिर साहब उनका नाम बहुत से लोगों ने सुना होगा बहुत उनका अभी अभी कुछ दिन पहले शायर दस मई को वो इंतकाल फर्मा रहे और इतने बड़े शायर जो शायर सदियों में कभी पैदा होते हैं चला आया यह तो मैं वो अपने जो मेरे पास थोड़े बहुत यह नैपकिन्स होते हैं जो और इतने पर मैंने लिख़ा होता है वो मैं साथ नहीं लाया हूँ तो बहरा जितने मुझे अशायर यहार आ रहे हैं उस घजल को पंजाबी की घजल सबसे पहले मैं वो आपकी खत्वत में हाजर करता हूँ और उनकी बड़ी खुबसुत घजल है लेकिन उस पाय की तो नहीं है लेकिन मैंने कोशिश की थी और मैं समयता हूँ कि एक किसम का खराज़ा की बितने उनके लिए मेरी तर्फ से चन्दी चन्डी है नाए तारे आंदिलो है नजरांदा है पुलेखा दिसदा किसे नजो है चन्दी चन्डी है नाए तारे आंदिलो है नजरांदा है पुलेखा दिसदा किसे मुझो है खत दे जवाब विच सं मेरे ही खत दे पुर्जे कासद नू सब पता है ओदे तो की लगो है कासद नू सब पता है ओदे तो की लगो है हाँ जी हम्द आगी है सामने दरह हम्द के कुछ दो चार शेयर उख से बादा किया था मैं संगे आरजू हूँ मैं संगे आरजू हूँ खिला में उचाल दो कदमों में काइनात हो ऐसा कुमाल दो हर शेयर में उसको देख रहा हूँ यहाँ वहाँ जिसमें नहीं वो जलबागर ऐसी मिसाल दो कब तक मैं कहलो काल की जन्जीर में रहूँ कब तक कहलो काल की मैं जन्जीर में रहूँ थोड़ी सी देर सूरते रूमी दमाल दो कब तक रहूंगा परदा इमकान की खाक में कुन कहके रंगो नूर को अपना जमाल दो कुन कहके रंगो नूर को हर लम्हा नाच उठे मेरे नाखुन की पुष्ट पर हर लम्हा वो पराने वो जाज़ वो थैं लोग कहते हैं जिन होता वो कालक मल लेता थैं कहते हर चीज नाखुन के अंदर नजर आती है तो हर लम्हा नाच उठे मेरे नाकुन की पुष्ट पर जिन्जीर करके जिन्जीर करके होश कभी ऐसा हाल दो कब से हूँ इस्तराब में अपने वसाल के ये बातुतल वजूद की तरह कब से हूँ इस्तराब में अपने वसाल के मैं खुद से मिल सकूँ मुझे अपना वसाल दो हर गुल लुहियत की महक का अमी हो हर गुल लुहियत की महक का अमी हो अखलाक के शौर को सरसब्स डाल अब मैं दावत देती हूँ हमारे प्यारे शायर तैमूर को कि वो आए और हमें अपना कलाम सुनाए एक मजलत शेरा बो सुन देजिए वह है के निगाह लुफ och करम نकरब के रिशते दे जाम भुला दिया है निगाह लुफ़ करम नकरब के रिशते दे जाम भुला दिया है खजस्ता खातिर फरे बेहस्ती निवब जीना सिखा दिया है और एक घजल के को शेरे हैं chromसeur ओसनुली के रंज से मावरा भी एक, दुनिया पसे हिजाब है, दश्ट है मेरे चार सुद, दश्ट में एक सराब है रंज से मावरा भी एक, दुनिया पसे हिजाब है, दश्ट है मेरे चार सुद, दश्ट में एक सराब है और कतल गहे यकीन से, शीराजा भी वजूद तक, जो भी है शेर दीद है, जो भी है मुलके खाब है और मेरे लहू में हिफ्ज है, अब वो किताब रोश्नी, जिसकी हर आयत जजा आग से इंतिसाब है मेरे लहू में हिफ्ज है, अब वो किताब रोश्नी, जिसकी हर आयत जजा आग से इंतिसाब है, और नक्ष हैं लोहे दिल पे क्यों, सब वो सवाल आरजू जैन में जिनका सोचना जुर्म का इर्टिकाब है, और नक्ष नाजशे जुनू, अब तो मुझे कुबूल कर, खुश्बूवे खुमे तर्बतर, सबी बदन गुलाब है, रंज से मावरा भी एक, दुनिया पसे हिजाब है, दश्ट है मेरे जारसू, दश्ट में एक सरावे बहुत शुक्रिया तर्ब, आपकी घजले हमेशा बहुत ही खुब्सूरत और डीप होती है, वाकी में बहुत गैरी होती है, जख्मों पर मरहम लगवाऊं लेकिन उसके हातों से, ये वो ही जानते हैं, जो कहने की जरूरत नहीं है, जख्मों पर मरहम लगवाऊं लेकिन उसके हातों से, चारा साजी एक तरफ है, उसका चुना एक तरफ, उसने सारी दुनिया मांगी, मैंने उसको मांगा है, उसने सारी दुनिया मांगी मैंने उसको मांगा है उसके सपने एक तरफ है मेरा सपना एक तरफ है अब मैं दावत कलाम देना चाहती हूँ हमारी प्यारी आल हमारा साहब को के वो आएं और हमें अपना कलाम सनाए प्लीज अपनी तालियों से उनका इसे बाल कीजिए बहुत शुक्रिया कामर शायरा नहीं हूं सिर्फ तुक बंदी करती हूं और कभी-कभी ऐसे ख्याल आते हैं जो खुद बाखुद अजीब से रंग में ढ़लते हैं मैं खुद भी पढ़ती हूं तो सोचती हूं कि क्या मैंने लिखा तो इसलिए तुक बंदी ऐसे मैं सारे गम बुलाना चाहती हूं मैं सारे गम बुलाना चाहती हूं मैं अब बस मुस्कुराना चाहती हूं मकान था जो बना था अर्सा पहले मकाँ था जो बना था अर्सा पहले उसे मैं घर बनाना चाहती हूं बहारें आ गईी हैं रंग लेकर बहार को हर कोई अपने हिसाफ़ शे देखता है बहारें आ गईी हैं रंग लेकर मैं सारे रंग चुराना चाहती हूं हो इतने फूल के भर जाएं रस्ते हो इतने फूल के भर जाएं रस्ते मैं अब गुल्दां सजाना चाहती हूँ कफस में कैद हैं जितने परिंदे मैं उन सब को छुडाना चाहती हूँ उठाएं सब ही अब लुट्वे बहारा मैं सब को गुडगुडाना चाहती हूँ मैं वो काम आज तक नहीं कर सका लेकिन जो मैं कर सका हूँ आपका प्रेगाम आपकी शायरी आपकी नसर अलहमदुल्लाद 24 साल से अपने मिरिकल अख़वार में चला दे रहा हूँ और ना सिर्फ यहां बलके सौदी अरब से अमेरिका से, पाकिस्तान से, अस्टेलिया से क्योंकि ये अल ओवर दे वर्ड डिजिटल अख़वार होने की वज़ा से ये देखना पढ़ा जाता है तो बहुत सारे राइटर अर्दू में अपनी चीज़ें बेचते हैं और मैं आप और यहां के कई राइटर्स का, मैंने अलहम्दल्ला उनकी शायरी इसमें लिखी है शायर की है, तो आप लोगों से फिर इलतमास करता हूँ, जो मुकामी शायर है क्योंकि मेरा फर्ज है प्रोमोट करना और अगर मैं अर्दू शायरी के काम आ सका, प्रोमोट कर सका, जो के कोशिश कर रहा हूँ 24 साल से, तो मेरे लिए बाइट से इज़त होगा